मोधी की जीत पर 2000 तो हार पर लगा लाखों का 60 क्या कासी में नरेंद्र मोधी की इस बार डूप जाएगी नई या एकजित पोल के 62 बाजार में लगी करोणों की बोली पीम नरेंद्र मोधी यूपी की 1280 सीट से लगा तार दो बार 2014 और 2019 में जीते इस बार भी कासी में उनके जीतने की संभावना हैं लोग सबा चुनाओ 2024 से जुड़े एकजित पोल के नतीजों के बाद 62 बाजार और गर्मा गया है खबर के मुताबिक 62 बाजार में 300 करोल रूपे से अधिक की रकम दाव पर लग चुकी है मीडिया रूपोर्ट के मुताबिक सबसे बड़ा दाव प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की वारार्सी सीट पर लगा है हिंदी अखबार डीबी की रिपोर्ट में बताया गया कि पेम की हार जीत पर सबसे बड़ा दाव लगाया गया है पेम नरेंद्र मोदी की जीत पर एक लाख रूपे लगाने पर वहाँ दो हजार रूपे मुनाफे का रेट है माल लीजिए कि अगर पेम मोदी जीते तो एक लाख रूपे लगाने वाले को दो हजार रुपए का मुनाफ़ा मिलेगा वही नरेंद्र मोदी की हार पर सरवाधिक भाह है वो अगर हारते हैं तो एक लाख रुपए लगाने वाले को शाड़े तीन लाख रुपए मिलेंगी यहां रोचक बात यह है कि पीम मोदी की जीत हार से अधिक इसके मारजीन पर भी दाव लगाया गया है अगर मोदी दो लाख के अंतर से जीतते हैं तो सटा बाजार में एक लाख से डेड़ लाख रुपए मिलेंगी तीन लाख से अधिक मारजीन से मोदी जीते तो पैसा डबल हो जाएगा तीन लाग से अधिक मार्जीन से PM मोदी जीते तो दो गुना यानि पैसा डबल हो जाएगा नरेंदर मोदी की जीत की मार्जीन 2019 में 4.79 लाख वोट था वहीं 2014 में 3.71 लाख वोट था यूपी में लोग सवागी 80 सीटे हैं कासी में 1 जून को आखिरी चरड में मद्दान हुआ था यहां से इंडिया गढ़ बंधन की ओर से अजयराय ताल ठोक रहे हैं वैसे तमाम एकजिट पोल और आंकडों में प्रधान मंत्री मोदी को इस बार भी जीत मिलने की उमीद जताई जा रही है जबकि इंडिया गढ़ बंधन के तमाम नेता इस तरह के दावा कर रहे हैं कि इस बार प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की सीड भी खत्रे में है वैसे वारार सी सीड को लेकर आपकी क्यारा है कमेंट में जरूर लिखिये और खबरों के लिए देखते रहे है दा पबलिक एक्सप्रेस का डिजिटल प्लेटफार्म